हाई फ्रेंड्स अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं साम पित्रोडा पर चीकने वाली गोधी मीडिया यडूरप्पा के अट्रासो करोड की रिश्वत पर खामोश क्यू है करनाटक के पूर्व सीएम एवं वरिष्ट बीजेपी नेता बीएस यडूरप्पा की एक कथिट डाइरी से खुलासा हुआ है कि उन्होंने मुख्यमंत्री बनने के लिए बीजेपी के शीर्ष नेताओं को अट्रासो करोड रुपे की रिश्वत दी ये कुलासा न्यूज मैगजीन के अरवान ने अपने एक रिपोर्ट के जरिये किया है कथिट डाइरी के मुताबिक बीएस यडूरप्पा ने करनाटक का मुख्यमंत्री बनने के लिए लालकृष्ण अडवानी को पचास करोड राजनात सिंग को सौ करोड नितिन गड़करी को देड़ सो करोड मुरली मनोहर जोशी को पचास करोड अरुन जेटली को देड़ स करोड वकीलों को पचास करोड नितिन गड़करी के बेटे की शादी में दस करोड बीजेपी सेंच्रल कमिटी को हजार दिये डाइरी में कथित रूप से यडूरप्पा के हस्ताक्षर है जो उनकी हैंड राइटिंग से मेल खाती है डाइरी इंकिम टाक्स से बीजेपी पर गंभीर आरोप लगाते हुए इस मामले की जाच की मांगी है कॉंगर्स प्रवक्तार अंदीप सूर्जिवाला ने दिल्ली के कॉंगर्स मुख्यालाई में प्रेस कॉंफरेंस कर कहा कि चूकी इस मामले में मोधी कैबिनेट के बड़े नेताओ का नाम शाम नजर नहीं आ रहा देश के मेंस्ट्री मीरा से ये मामला पूरी तरह से नदारद है न्यूस 18 जैसे चानल इस मामली पर बहस करने के बजाए राहुल के गुरू का सेना पर सवाल नेता हिंदुस्तानी कवच पाकिस्तानी जैसे बनावटी और बीजेपी के अजेंडे वाले मुद्दों पर बहस करते नजर आ रहे है वही जी न्यूस की प्रोग्राम ताल ठोके में तो पुलवामा के हत्यारों पर फूल बरसाती कॉंगरिस जैसे विपक्षी पार्टियों को घेरने वाली बहस की जा रही है आज तक भी इस मामले में पीछे नहीं है उसके प्राइम प्रोग्राम दंगल में भी फरजी राश्ट्रवाद पर बहस जारी है मीडिया के इसी रवाइये पर पत्रकार आदित्य मैनन ने तीखी टिपपनी की है उन्होंने ट्वीट कर लिखा साम पित्रोडा जो की कॉंग्रस के निय था भी नहीं है उनकी टिपपनी पर चीकने च सब्सक्राइब करना ना भूले